जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास दस की चैप्टर बारह का, जो कि पाठ का नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। दोस्तों, इस पाठ के सभी फार्मूलों को कैसे याद रखना है ट्रिक की सहायता से सीखेंगे। दोस्तों, कभी-कभी होता क्या है ना कि आपको सवाल आता है लेकिन फार्मूला याद नहीं आता है कि फार्मूला था क्या, इसको कैसे करें, यानी कि इसका फार्मूले को याद कैसे रखें। दोस्तों, इसी को हम लोग पूरे डिटेल में सीखेंगे। so friends, यहाँ पे हमने बनाया है वृत्त, जो कि आपको दिखाई दे रहा होगा। क्या है? वृत्त है। नहीं दोस्तों, अभी ये गोला है। गोला और वृत्त में फ़र्क होता है। जैसे मान लीजिए एक फुटबॉल होता है, तो फुटबॉल का केंद्र दिखाई आपको नहीं देता है कि इसका केंद्र कहाँ है, तो वो गोला है। और जैसे मान लीजिए साइकिल का पहिया है तो उसका केंद्र पता होता है जहाँ कि आपको धूरा होता है। गोला में आपको केंद्र दिखाई नहीं देता है और आपको वृत्त में केंद्र दिखाई देता है। तो अभी ये गोला है, लेकिन आप जैसे ही यहाँ पे बना देंगे बिंदी, यानी केंद्र बना देंगे, अब ये हो जाएगा वृत्त। अब दोस्तों, यहाँ पे मैंने पहला हेडिंग लिखा है वृत्त की परिधि, यानी कि परिधि किसे कहते हैं। दोस्तों, किसी भी वृत्त की जो चारों तरफ की लंबाई होती है इसको परिधि बोलते हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक तार लिया, मान लीजिए एल्युमिनियम का तार लिया और उसे आप कुछ इस प्रकार से रोल करके आपने वृत्त बना दिया, लेकिन अगर आप उसको खोल करके ऐसे पूरा लंबा करके नापेंगे तो उसका जितना लंबाई होगा वही आपका उस वृत्त की परिधि हो गया। यानी कि परिधि का मतलब होता है कि किसी वृत्त की चारों तरफ की लंबाई, उसको बोलते हैं परिधि। अब दोस्तों, एक होता है त्रिज्या, यानी कि परिधि और केंद्र के बीच की दूरी को बोलते हैं त्रिज्या। यानी कि यह है परिधि, यह है केंद्र, यानी कि वृत्त का केंद्र है, तो परिधि और वृत्त के केंद्र के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं, वृत्त की त्रिज्या बोलते हैं। दूसरा होता है वृत्त की व्यास, यानी कि इसी त्रिज्या के दोगुने को व्यास कहते हैं। अब दोस्तों, व्यास का मतलब ये होता है कि आपको यहाँ से यहाँ ऐसे जोड़ देना है इस प्रकार से, यानी कि आपको केंद्र से परिधि के बीच की दूरी अगर मिलेगी तो इसे बोलेंगे त्रिज्या, और यदि त्रिज्या का दोगुना कर देंगे तो आपका हो जाएगा व्यास। जैसे कि आपको पता होगा कि वृत्त की परिधि का सूत्र होता है two pi r, two pi r. दोस्तों, ज़्यादा गहराई में नहीं जाएंगे, लेकिन प्रयास मैं करूंगा कि आपको इतने अच्छे तरीके से बता दूंगा कि आप भूलेंगे नहीं। यानी कि ये आपको पता होगा कि वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई are.
अब दोस्तों दूसरा हेडिंग हमने लिया है वृत्त का क्षेत्रफल। वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर, यानी कि पाई आर स्क्वायर। तो इसी प्रकार से मैं लिख लूँगा पाई आर स्क्वायर. अब दोस्तों यहाँ पे तीसरा जो लिया हमने हेडिंग वो है संगत लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, यानी कि पूछा है त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। अब दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि त्रिज्य खंड कहते किसको हैं। अब खंड का मतलब होता है टुकड़ा, यानी कि मान लीजिए कोई एक वृत्त होगा उसका टुकड़ा हुआ होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमने एक हेडिंग और लिया है जिसमें लिखा है वृत्तखंड, यानी कि वृत्तखंड और त्रिज्यखंड दो ठो है। तो त्रिज्यखंड और वृत्तखंड में अंतर पहले सीखेंगे, अंतर सीखने के बाद दोनों का फार्मूला सीखेंगे। दोस्तों त्रिज्यखंड बोलने में ही लग रहा है कि जो खंड हुआ होगा त्रिज्या के माध्यम से हुआ होगा। किसके माध्यम से? त्रिज्या के माध्यम से। मान लीजिए आपके पास एक गोला सा केक था, तो आप क्या करते हैं कि एक चाकू लेते हैं और कुछ इस प्रकार से काट करके निकाल देते हैं, यानी कि एक बार आपने चाकू चलाया सीधा और एक बार चलाया कुछ इस प्रकार से, यानी कि इस प्रकार से दो बार चाकू चला के आप निकाल देते हो, वो क्या होता है आपका केक का खंड हो जाता है। यानी कि आपका केक पहले गोला था, जब आपने चाकू मार के ऐसे निकाल दिया तो क्या हो गया, आपका केक का खंड हो गया, यानी कि टूट गया। अब दोस्तों टूटा कैसे है? टूटा इस प्रकार से है कि अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी को देखा जाए तो ये वाला क्या कहलाता है, त्रिज्या कहलाता है। अब जो खंड हुआ है किसके माध्यम से हुआ है, त्रिज्या के माध्यम से हुआ है, यानी कि ये वाला भी त्रिज्या है, ये वाला भी त्रिज्या है, यानी कि केंद्र से परिधि के बीच की दूरी अगर कहीं भी खींच दिया जाए कोई भी रेखा तो त्रिज्या ही कहलाता है। तो इस प्रकार से जो खंड हुआ है किसके माध्यम से हुआ है, त्रिज्या के माध्यम से हुआ है, तो बोलेंगे त्रिज्या खंड, यानी कि वृत्त का वह खंड जो त्रिज्या के माध्यम से हुआ हो उसे बोलेंगे त्रिज्या खंड। अब दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग त्रिज्या खंड समझ गए होंगे। अब होता यह है कि आपको पता होगा कि कोई भी वृत्त 360 अंश पूरा कोण बनाता है, यानी कि किसी वृत्त में जो पूरा कोण होता है 360 अंश का होता है। तो अगर आपने यहाँ पे कुछ इस प्रकार से काटा है तो कहने का मतलब कि कुछ यहाँ पे कोण बनता होगा, कुछ ना कुछ कोण बनेगा जो कि निश्चित नहीं है, लेकिन आपको सवाल में दिया रहेगा। अब बात आती है वृत्तखंड, यानी कि वृत्तखंड किसे कहते हैं। दोस्तों मान लीजिए हमने चाकू ऐसे ना चला करके सीधा ऐसे काट दिया, यानी कि उतना बुद्धि मेरे पास नहीं है मान लीजिए, तो क्या किया हमने कि कुछ इस प्रकार से चाकू चला दिया इस प्रकार से, यानी कि हमारा मर्जी किया, मैंने सीधा ऐसे काट दिया और ऐसे निकाल दिया। तो क्या होगा ना कि आप यहाँ पे देख पाएंगे अगर मान लीजिए मैंने कुछ इस प्रकार से चाकू मार दिया और ऐसे निकाल दिया, तो ये वाला भी कहीं ना कहीं खंड हो गया। यानी कि पहले आपके पास सीधा सा केक था, गोला एकदम, लेकिन आपने बगल में चाकू मार के ऐसे निकाल दिया काट के, तो क्या हुआ, ये वाला भी खंड हो गया। अब दोस्तों अगर मान लीजिए आप दो परिधि के बीच में कहीं भी रेखा खींचते हैं और वह केंद्र से न गया हो या गया हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, केंद्र से गया हो या न गया हो, उसको बोलते हैं जीवा। यहाँ पे हमने परिधि से एक रेखा खींचा है, यानी कि परिधि से खींचा और परिधि पे मिला दिया, तो ये जीवा कहलाएगा। आप कहीं भी अगर कोई रेखा खींचते हैं ऐसे तो आपका जीवा कहलाएगा, चाहे भले ही कहाँ से जाए, भले ही केंद्र से जाए, लेकिन जो केंद्र से जाएगा वो क्या कहलाता है, व्यास भी कहलाता है। तो एक सवाल और उठता है कि सबसे बड़ी जीवा कौन कहलाता है, तो आपको बोलना होगा कि सबसे बड़ी जीवा वृत्त के व्यास को कहते हैं, यानी कि वृत्त की व्यास सबसे बड़ी जीवा कहलाती है। तो इससे बात ये समझ में आ रही है हम लोग को कि किसी भी वृत्त की खंड अगर जीवा के माध्यम से किया जाएगा तो उसे बोलेंगे वृत्तखंड। क्या बोलेंगे, वृत्तखंड। यानी कि किसी वृत्त की खंड अगर जीवा के माध्यम से होगा तो उसे बोलेंगे वृत्तखंड, और किसी वृत्त की खंड अगर त्रिज्या के माध्यम से होगा तो उसे बोलेंगे त्रिज्यखंड। अब सीखेंगे, यहाँ पे हमने लिया हेडिंग एक ठो लास्ट वाला, चाप की लंबाई, यानी कि हमने वृत्त की परिधि, क्षेत्रफल, वृत्तखंड और त्रिज्यखंड और एक हेडिंग और है जो कि चाप की लंबाई लिखा है। तो सीखेंगे कि जब चाप क्या होता है। दोस्तों चाप का मतलब होता है कि किसी भी वृत्त की परिधि का सूक्ष्मतम भाग, यानी कि किसी वृत्त की परिधि के सूक्ष्मतम भाग को वृत्त की चाप कहते हैं। मान लीजिए ये वाला एक परिधि है, तो क्या किया आपने, कुछ इस प्रकार से काट दिया इसे दो जगह, तो ये जो ये वाला छोटा सा भाग है ये वाला चाप कहलाएगा। क्या कहलाएगा, चाप। यानी कि किसी वृत्त की परिधि के छोटे से अंश को क्या कहते हैं, चाप कहते हैं। तो इस प्रकार से उम्मीद है आपने समझ गया होगा। जैसे कि मान लीजिए गोला सा चूड़ी था, उससे आपने फोड़ा तो क्या हुआ होगा ना कि वह चूड़ी कई टुकड़ों में बट गया होगा, तो उसका एक जो छोटा सा टुकड़ा होगा ना वह क्या कहलाएगा, वृत्त की चाप कहलाएगा। मान लीजिए ये एक चूड़ी है, हमने गिरा दिया तो फूट गया, फूटने के बाद कुछ इस प्रकार से अलग-अलग हो गया, तो जो एक ठो कहलाएगा ये वाला वृत्त की चाप कहलाएगा। उम्मीद है आप सीख गए होंगे। अब दोस्तों कि लघु त्रिज्यखंड और दीर्घ त्रिज्यखंड क्या होता है। दोस्तों लघु का मतलब होता है छोटा और दीर्घ मतलब बड़ा, यानी कि जैसे ही आपने त्रिज्या के माध्यम से त्रिज्यखंड किया तो क्या हुआ होगा कि देखिए ये वाला हमने काट के निकाल दिया तो जो वृत्त था दो खंड में बट गया, क्योंकि एक ठो ये वाला हो गया और एक ठो जो बचा है ये वाला हो गया। तो जो छोटा वाला है इसे बोलेंगे लघु त्रिज्यखंड और बड़े वाले को दीर्घ त्रिज्यखंड। इसी प्रकार से अगला है वृत्तखंड, यानी कि लघु वृत्तखंड का मतलब ये होगा कि जैसे आपने कुछ इस प्रकार से काट के निकाल दिया तो इस छोटे वाले को बोलेंगे लघु वृत्तखंड और इस पूरे वाले को क्या बोलेंगे, दीर्घ वृत्तखंड। उम्मीद करता हूँ कि अब आपको पूरी बातें क्लियर हो चुकी है। अब सीखेंगे कि इसके क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है और कैसे याद रखना है। so friends, जो बाकी चीज़ें हैं मैं इसे मिटा लेता हूँ और मैं आपको बिल्कुल आराम से सिखाऊंगा। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, नहीं तो आप लास्ट में भूल जाएंगे। so friends चलिए दोस्तों, अब हमने यहाँ पे बना लिया है त्रिज्यखंड। अब इसका क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है चलिए सीखते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि हमने बोला था कि पूरा जो कोण होता है 360 का होता है, तो अगर आपने काट करके निकाला है तो कुछ ना कुछ तो कोण भी निकला होगा, जो कि हमने यहाँ पे थीटा मान लिया है। अब दोस्तों करना यह है कि आपको पता होगा कि वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, यानी कि इस पूरे वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. अब दोस्तों अगर आपसे कहा जाए कि आधा वृत्त का क्या होगा तो आप तुरंत कर देंगे एक बटे दो पाई आर स्क्वायर, क्योंकि आपको पता है कि आधा के मतलब एक बटे दो होता है। तो इस प्रकार से अगर पूछेगा कि आधे वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए तो क्या करेंगे, एक बटे दो पाई आर स्क्वायर. अब दोस्तों अगर ये पूछ देगा कि चौथाई वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, मान लीजिए आपके पास एक वृत्त है और अगर ये पूछ दे कि चौथाई भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए तो भी आप कर लेंगे। आप क्या करेंगे कि एक बट्टे चार लिखेंगे और पाई आर स्क्वायर लिखेंगे। इस प्रकार से आपका चौथाई का क्षेत्रफल निकल जाएगा। मान लीजिए चौथाई का मतलब ये होता है कि आप किसी वृत्त को चार भागों में बांटे और एक ठोक बोलेंगे एक चौथाई, तो इस प्रकार से आप निकाल देंगे एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर. लेकिन दोस्तों एक बात और होगा कि आपको पता है कि 360 अंश का पूरा होता है। अगर आप चार भागों में बांटेंगे तो एक ठो का जो कोण बनेगा कितना बनेगा, 90 अंश बन जाएगा।
क्योंकि नौ चौको छत्तीस, इस प्रकार से आपका हो जाएगा तीन सौ साठ। यानी कि अगर आपसे कोई कहेगा कि चौथाई भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए तो एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर आप लिख के निकाल देंगे, निकाल देंगे ना। मुझे उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे। लेकिन दोस्तों एक बात तो और है, जब चौथाई आपने किया होगा तो जो आपका कोण बनेगा कितना बनेगा, नब्बे अंश बनेगा। तो अगर आप इस नब्बे को लिख दें कि नब्बे बट्टे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे नब्बे अंश काट रहा था तो हमने लिख दिया नब्बे और पूरा होता है तीन सौ साठ, तो बट्टा हम लिख दिए तीन सौ साठ, तो क्या होगा, जीरो से जीरो चला जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ चौको छत्तीस, यानी कि एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर. फिर भी पहले इतना ही आया, यानी कि चौथाई का क्षेत्रफल एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर ही आया। कब आया, जब हमने यहाँ पे कोण रख के निकाला। तो आपको एक बात क्लियर हो गई कि अगर आपको बोलेगा आधा निकालिए तो एक बट्टे दो करके निकाल रहे थे, एक बट्टे दो पाई आर स्क्वायर. अगर बोलेगा चौथाई निकालिए तो एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर बोल दिया। लेकिन मान लीजिए आपको कुछ नहीं बोला है, ऐसा ही बना के दे दिया इस प्रकार से, तो आपको यहाँ थोड़ी ना पता है कि चौथाई है कि छठवां है कि पांचवा है, नहीं पता है ना। तो नहीं पता है तो उस कंडीशन में अगर आपको सिर्फ कोण पता रहेगा तो आसानी से आप उसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। जैसे क्या करना है आपको, थीटा यानी कि लघु त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, लघु त्रिज्य खंड का मतलब इसका, यानी कि इस पूरे का, इसको बोलेंगे लघु त्रिज्य खंड। अगर इसका पूछेगा क्षेत्रफल तो क्या करेंगे आप, थीटा बट्टे तीन सौ साठ और पाई आर स्क्वायर. इस प्रकार से आपको लिख लेना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आ गया होगा। इसी प्रकार से यहाँ है दीर्घ त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, यानी कि बड़े वाला का पूछ रहा है, तो बड़े वाला हम क्या करेंगे, सेम बात, जिसका पूछेगा उसका आपको कोण देखना है, उसका कोण कितना है। तो मान लीजिए आप कहेंगे कि अगर ये वाला कोण दिया रहेगा तो ये वाला थोड़ी ना हमको पता है किसको बोल देंगे हम, पता है भाई, क्यों पता नहीं है, पूरा होता है तीन सौ साठ का, तो ये वाला जितना है उसको घटा दोगे तीन सौ साठ में तो ये वाला ना बचेगा। तो क्या करेंगे, इसका करेंगे यानी कि दीर्घ त्रिज्यखंड करेंगे तीन सौ साठ माइनस थीटा, यानी कि तीन सौ साठ में छोटा वाला घटा देंगे तो बड़ा वाला बचेगा, बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यानी कि ये वाला अपने स्थान पर रहेगा। बस आपको अगर लघु त्रिज्यखंड की बात करेगा तो थीटा बाय 360, अगर बड़का की बात करेगा तो 360 में से थीटा वाले घटा लेना है, यानी कि पूरा में से ये वाला घटा लेंगे तो ये वाला ना बचेगा, माइनस करके फिर बटे 360 यानी वही वाला पाई आर स्क्वायर। इस प्रकार से आप लघु त्रिज्यखंड और दीर्घ त्रिज्यखंड का निकाल सकते हैं। अब दोस्तों बात ये आती है कि लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड यानी कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, चलिए सीख लेते हैं। इससे पहले मैं इसे मिटा लेता हूँ। अब दोस्तों हमने यहाँ पे ले लिया है वृत्तखंड, यानी कि सीखना यह है कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होता है और कैसे याद रखेंगे। दोस्तों मान लीजिए आपने कुछ इस प्रकार से चाकू चला करके केक को निकाल दिया, तो क्या होगा कि ये वाला तो निकल गया, लेकिन दोस्तों इसका क्षेत्रफल कैसे निकालोगे। यहाँ पर क्या है कि वहाँ पे त्रिज्यखंड वाला में आपको त्रिज्या दिया था और कोण दिया था, तो आप आसानी से निकाल ले रहे थे, लेकिन यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें कि इसका निकले। तो करते यह है ना कि इसको यहाँ केंद्र पर मिलाते हैं कुछ इस प्रकार से। तो अब आपको दिखने लग गया कि ये वाला पूरा क्या है, ये वाला पूरा है त्रिज्यखंड, यानी कि यहाँ से अगर यहाँ तक की बात करेंगे पूरा का, यहाँ से पूरा, तो क्या कहलाएगा, कहलाएगा त्रिज्यखंड। अब अगर इस त्रिज्यखंड वाले में से यहाँ पे आपको एक त्रिभुज के आकार का दिखाई दे रहा है, तो यानी कि इस पूरे त्रिज्यखंड में से इस त्रिभुज को घटा देंगे तो ये वाला ही ना बचेगा, आसानी से निकल जाएगा। यानी कि जब सवाल देगा तो आपको त्रिज्या और यहाँ पे कोण दिया रहेगा, इसमें टेंशन की बात नहीं है। तो करना क्या है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बाय तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यानी कि त्रिज्यखंड का मतलब हो गया कि यहाँ से यहाँ पूरा ऐसे पूरा। अब दोस्तों हम लोग को निकालना है वृत्तखंड, यानी सिर्फ ये वाला। तो अगर पूरे में से इस त्रिभुज को घटा लेंगे तो ये वाला बचेगा ना। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बट्टे दो आर स्क्वायर साइन थीटा, यानी कि सबसे पहले क्या होगा कि सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस एक बट्टा दो। जैसे कि अब दोस्तों आप बोलेंगे कि एक बट्टे दो आर स्क्वायर साइन थीटा आपने कैसे लिख लिया। आपको पता होगा दोस्तों कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र होता है एक बट्टे दो आधार गुणे आधार गुणे लंब।
तो अब दोस्तों ये होता है समकोण त्रिभुज के लिए, लेकिन आपको इसी को याद रख के आपको याद रखना है कि एक बट्टे दो है और आधार मान लीजिए त्रिज्या के बराबर है तो क्या होगा, आधार आर हो गया और लंब भी त्रिज्या के बराबर है तो आपको आर मानना है दो ठो। और अगर यहाँ पे कोण दिया हुआ है तो मान लेंगे आप साइन थीटा, यानी कितना हो जाएगा एक बट्टे दो आर स्क्वायर साइन थीटा। इस प्रकार से आप इसको इससे रिलेट कीजिएगा तो आपको याद हो जाएगा। इस प्रकार से हमने क्या किया कि सबसे पहले इस वाले त्रिज्यखंड में से इस त्रिभुज को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल निकल जाएगा। अब दोस्तों अब क्या करते हैं ना कि ये वाला थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो इससे थोड़ा शॉर्ट बनाएंगे। करते क्या है ना कि आपको इन दोनों में आर स्क्वायर दिखाई दे रहा है तो हम यहाँ पे कॉमन लेंगे आर स्क्वायर का, तो क्या बचेगा, यहाँ बचेगा थीटा बाई तीन सौ साठ और यहाँ पे पाई बचेगा और माइनस एक बट्टे दो साइन थीटा, यानी कि लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल हो गया आर स्क्वायर कोष्ट में थीटा बाई तीन सौ आठ पाई माइनस एक बट्टे दो साइन थीटा। कितना हो गया, यहाँ ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ स्पेस कम है इसलिए मैं नीचे लिखता हूँ आर स्क्वायर कोष्ट में थीटा बाई तीन सौ साठ पाई माइनस एक बट्टे दो साइन थीटा। दोस्तों अगर आप इसको याद रखेंगे तो हो सकता है भूल जाएंगे, लेकिन इस पूरे सिस्टम को याद रखिएगा कि सबसे पहले त्रिज्यखंड में से ये वाला हमने त्रिभुज को घटाया है, तो त्रिभुज को घटाने के बाद ये वाला फार्मूला निकला है। तो इस सिस्टम को याद रखिएगा तो आप इसे नहीं भूल पाएंगे। अगर आप ये चाहेंगे कि मैं इसे याद रख लूँगा तो आप समझिएगा एन मौके पर धोखा खा सकते हैं। इसलिए इस पूरे सिस्टम को दो चार बार अपने रफ में हल करके माइंड में सेट कर लीजिएगा, ताकि आप जब भी भुलाएंगे तो इस सिस्टम से आप इस फार्मूले को प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे सिस्टम है कि दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अब दोस्तों बड़े वाले वृत्तखंड की बात करेंगे तो कैसे होगा, मान लीजिए आपको पता है कि पूरे वृत्त का होता है पाई आर स्क्वायर, यानी कि इस पूरे का होता है पाई आर स्क्वायर. तो आप क्या करेंगे ना कि इस पूरे का निकाल करके और क्या कीजिएगा कि इस छोटे वाले का तो निकाल लिए होंगे, कैसे निकालेंगे, इस वाले फार्मूले से, यानी कि आप एक बार इस फार्मूले से पूरे वृत्त का निकालिएगा और इस फार्मूले से इस छोटे वाले को निकाल लीजिएगा। तो अगर पूरा वाला में से यानी कि पूरे वृत्त में से इस छोटे वाले को आप घटा देंगे तो बड़के वाला ना बचेगा, इतना ही बड़ा ना बचेगा। तो इस प्रकार से आप निकाल लीजिएगा, यानी कि इसका फार्मूला याद रख सकते हैं Pi r square minus r square कोष्ठ में थीटा बाई तीन सौ साठ pi minus one by two sine theta. इस प्रकार से इसको याद रख सकते हैं। अब दोस्तों लास्ट आता है चाप की लंबाई, यानी कि हमने बोला था कि चाप कहते किसको हैं, तो हमने बोला था कि चाप परिधि की छोटे भाग को बोलते हैं, यानी कि परिधि की एक छोटे से अंश को चाप बोलते हैं। तो आपको पता है कि परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. लेकिन दोस्तों मान लीजिए अगर यहाँ पे हमने चाप काटा तो क्या हुआ कि ये वाला भी पूरे 360 अंश का ही है, तो ये वाला भी कहीं न कहीं केंद्र पर कोण अंतरित करता होगा। तो क्या होगा कि इसका कोण मान लीजिए थीटा है, तो सेम काम करना है, क्या करेंगे थीटा बाय 360 और यहाँ पे टू पाई आर, यानी कि आप यहाँ पे क्षेत्रफल के लिए पाई आर स्क्वायर किए थे तो चाप के लिए टू पाई आर करेंगे। यानी कि आपको पता है कि चाप क्या होता है, परिधि का टुकड़ा होता है, तो परिधि का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर. तो सेम काम कीजिएगा, थीटा बाई तीन सौ साठ टू पाई आर. उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा फार्मूला बहुत ही अच्छे तरीके से याद हो गया होगा और आप इस पाठ को आधा सवाल अपने से लगा सकते हैं, क्योंकि जितना हमने समझाया है इससे अधिक कुछ भी नहीं है, इसके अंदर ही है। अगर आपको थोड़ा बहुत कहीं पे दिक्कत हुआ होगा तो इस वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा सवाल बहुत ही अच्छे तरीके से आई है। अगर आ गई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रहे। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर की पूरे सवाल को मैं आपको लगा दूं तो इस वीडियो में प्लीज़ आप कमेंट करके बताइएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको अगली वीडियो ज़रूर मिले। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।